हेलो दोस्तों, मस्का चस्का चैनल में हम बताएंगे कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग Benefits और टिप्स जो आप जानकर बहुत खुश हो जाएंगे। कच्ची हल्दी के बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी इसके Benefits. चलिए जान लेते हैं। सर्दियों के सीज़न में मार्केट में कच्ची हल्दी उपलब्ध हो जाती है। अदरक सी दिखने वाली इस हल्दी में इतने गुण होते हैं कि ठंड में भी यह आपको फिट बनाएगा और आपको हेल्थ के लिए बहुत मदद करेगा। कच्ची हल्दी में कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, जिंक और कई तरह के विटामिन पाए जाते हैं जो हमारे सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं। अगर आप कच्ची हल्दी का सेवन करते हैं दोस्तों तो कई बीमारियों से बच सकते हो। आइए जानते हैं कच्ची हल्दी के फायदे। कच्ची हल्दी डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए बहुत फायदेमंद औषधि है। कच्ची हल्दी के नियमित सेवन से शरीर में इंसुलिन के स्तर को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। यह डायबिटीज़ के दौरान दी जाने वाली दवाइयों के असर को भी बढ़ाने में मदद करती है। लेकिन शुगर के हाई डोज दवाइयों के साथ कच्ची हल्दी का सेवन करने से डॉक्टर की सलाह जरूर लें। कच्ची हल्दी सेवन करने से ब्लड प्रेशर, ब्लड क्लॉटिंग जैसी कई समस्याओं दूर हो रहती है। साथ ही इन्फ्लेमेशन और ऑक्सीडेशन को कम करती है। ये सभी फैक्टर कंट्रोल में रहने के लिए दिल की बीमारी होने का खतरा भी आपको कम होने के चांसेस रहते हैं। कच्ची हल्दी त्वचा को लगाने से चेहरे की खोई हुई चमक लौट आती है। रोजाना कच्ची हल्दी लगाने से कुछ ही दिनों में त्वचा पर लगे दाग धब्बे दूर हो जाते हैं और स्किन निखरने लगती है। अगर आप अपनी त्वचा को निखारना चाहते हैं तो सिर्फ घर की कच्ची हल्दी का इस्तेमाल करें। इसके लिए 1 चम्मच कच्ची हल्दी का रस ले, उसमें थोड़ा सा दूध मिलाकर पेस्ट बना लें और नियमित से उसको रोज चेहरे पर लगाएं। आधे घंटे के लिए लगाएं, फिर उसको धो दें। हल्दी में सूजन को रोकने का खास गुण होता है। इसका उपयोग गठिया रोगियों को भी अत्यधिक लाभ पहुंचाता है। यह शरीर के प्राकृतिक सेल्स को खत्म करने वाला फ्री रेडिकल्स को खत्म करती है और गठिया रोग भी होने वाले जोड़ों के दर्द में भी बहुत लाभ पहुंचाती है। कच्ची हल्दी गले के खराश से राहत पाने के लिए फायदेमंद होती है। कच्ची हल्दी में एंटी इन्फ्लेमेटरी यौगिक होते हैं, जिस वजह से कच्ची हल्दी का गले की खराश से राहत पाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। कच्ची हल्दी का पेस्ट बना लें और उसमें आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट और 1 चम्मच गुड़ डालकर मिला लें। खाना खाने से पहले इस मिश्रण को थोड़ा गर्म कर लें। दिन में सिर्फ एक बार सेवन करें। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी है? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।